महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव की गहमागहमी के बीच और बिहार विधानसभा चुनाव से पहले कुछ ऐसा हुआ जिसने बिहार की राजनीति में बड़ा उलटफेर कर दिया, जिसने केंद्र के मोदी सरकार की नींद उड़ा दी है। बहुत स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं The Rajneeti, खबर और विश्लेषण के साथ एक बार फिर से मैं आपके सामने जब्बार खान। दोस्तों, आज जो खबर है और उस पर जो विश्लेषण है वो भारतीय जनता पार्टी को चौंकाने वाला है, वो भारतीय जनता पार्टी के खेमे में निराशा लाने वाली खबर है, वो भारतीय जनता पार्टी के केंद्र की सरकार के लिए उसके माथे पर बल लाने वाली है, वो बिहार की राजनीति में बड़ा उलटफेर के संकेत हैं। दरअसल एक बात जो कही जा रही है कि इस बीच में nitish kumar जो अभी तक लगातार ये कह रहे थे कि अभी तक जितनी बार आए गए अब आखिरी, अब आखिरी बार है, अब कहीं नहीं जाने वाले, हम इधर ही रहेगा, अब नहीं जाएगा उन लोगों के साथ में। मगर एक बार फिर से कुछ ऐसा हुआ कि nitish kumar का बिहार विधानसभा चुनाव से पहले बड़ा कदम उठाने के संकेत मिल रहे हैं। nitish kumar के वापस INDIA गठबंधन में आने के संकेत इस स्तर पर मिल रहे हैं जिसकी संभावना या जिसकी आशंका शायद ही भारतीय पार्टी ने की हो। और इसके पीछे वजह बताई जा रही है nitish kumar और akhilesh yadav के बीच बातचीत। कहा यह जा रहा है कि nitish kumar और akhilesh yadav की मुलाकात आधी रात को हुई है और उस आधी रात की मुलाकात में वो तमाम की तमाम चीजें तय कर ली गई जिसके बुनियाद पर nitish kumar बिहार विधानसभा चुनाव से पहले, यानी कि महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के परिप्रेक्ष्य में, नतीजे आने के बाद बिहार विधानसभा चुनाव से पहले एक बड़ा फैसला लेने जा रहे हैं और वह फैसला INDIA गठबंधन में वापसी का। दोस्तों, आपने हाल ही में देखा कि किस तरीके से जेपी नारायण की जयंती को लेकर के akhilesh yadav ने किस तौर पर उन्होंने nitish kumar से आग्रह किया था और ये कहा था कि INDIA गठबंधन में मुझे लाने वाले तो आप ही थे। जिस तरीके से देश के महापुरुषों के साथ भारतीय जनता पार्टी अपमान का तरीका अपनाती है, अब एक वक्त में जेपी मूवमेंट से ही आप सारे के सारे लोग निकले हुए हो, आप लोगों को चाहिए कि अब NDA गठबंधन का साथ छोड़ करके INDIA गठबंधन में वापस आ जाएं। मगर तब इस बात को उतना ज्यादा बल नहीं मिला था। nitish kumar के पार्टी की तरफ से उसके अलग तरीके से जवाब देकर के उस बात को ठंडा कर दिया गया था। मगर इस बीच में जो खबर है, ये जो बात कही जा रही है कि akhilesh yadav की nitish kumar से मुलाकात हुई है आधी रात को akhilesh yadav से nitish kumar मिले हैं, बिहार विधानसभा चुनाव से पहले INDIA में वापसी करेंगे। यह अपने आप में दर्शाता है कि इस बात के पीछे और इसके बाद, इस मुलाकात के बाद में जो सारा समीकरण बनता हुआ दिखाई दे रहा है, उसमें अब कहीं ना कहीं कोई ऐसी ठोस बुनियाद है जिसकी बुनियाद पर अखिलेश और नीतीश की मुलाकात हुई है। हालांकि नीतीश क्या INDIA गठबंधन में यूं ही आएंगे, क्या महज akhilesh yadav की अपील पर आएंगे, या खुद नीतीश अपनी महत्वाकांक्षा को देख रहे हैं? तो आपके जहन में यह भी होगा कि nitish kumar को NDA में ज्यादा फायदा है या INDIA में आकर के फायदा होगा। लेकिन मौजूदा वक्त में nitish kumar इतनी असहज क्यों हुए हैं? क्योंकि कई सारी चीजें एक के बाद एक ऐसी हो रही हैं जिससे nitish kumar बिहार की सियासत में, बिहार में भारतीय जनता पार्टी के साथ एक तरीके से असहज होते हुए नजर आ रहे हैं। उनको अपनी पार्टी जेडीयू पर संकट के बादल मंडराते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं आपको बताऊंगा। आपको याद है कि 2024 के लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद nitish kumar और चंद्रबाबू नायडू, दो एन यानी कि नीतीश और नायडू ही एक तरीके से मोदी सरकार की बैसाखी हैं। अगर इसमें से ये बैसाखी हट जाए तो मोदी सरकार धड़ाम से औंधी मुंह गिरेगी। मगर इस बीच में nitish kumar बार-बार ये कहते रहे कि अब मैं कहीं नहीं जाने वाला, इधर ही रहूंगा। और आपने उनका जेस्चर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के वक्त में कई बार देखा कि किस तरीके से वो पीएम मोदी का हाथ चूमते हुए नजर आए। कई बार कुछ मौकों पर पीएम मोदी का वो पैर छूने का प्रयास करते हुए नजर आए। मगर अब nitish kumar के साथ में ऐसा क्या हुआ कि वो अपने सारे फैसले को पलटते हुए वापस INDIA गठबंधन में वापसी करने का रास्ता देख रहे हैं। akhilesh yadav से मुलाकात उनकी हुई। akhilesh yadav ने जो खाका nitish kumar के सामने रखा, वो खाका, वो प्रपोजल nitish kumar को पसंद आ रहा है। और बिहार में जो कुछ इस वक्त हो रहा है वो nitish kumar को भारतीय जनता पार्टी से दूर करता हुआ दिखाई दे रहा है। दो तीन छोटी छोटी एग्जाम्पल मैं आप अगर आपको सामने मैं रखूं, आपको दूं, जैसे कि अररिया के सांसद हैं प्रदीप सिंह, वो कहते हैं कि अररिया में रहना है तो हिंदू बनकर रहना है। nitish kumar दरअसल एक सेकुलर राजनीति के लिए बिहार में अपनी पहचान रखते हैं और उनको मुस्लिम्स का, माइनॉरिटीज का बड़े स्तर पर वोट मिलता है। ये बयान bjp के नेता का नीतीश को असहज करता हुआ देखा। इसी तरीके से विधायक हरिभूमि ठाकुर, हरिभूषण ठाकुर, जो ये कहते हैं कि सीमांचल को अलग केंद्र शासित बनाने की अब जरूरत है। वो ये कहते हैं कि सीमांचल में हिंदू बहुन बहन बेटियां और हिंदू समाज के लोग सुरक्षित नहीं हैं। सीमांचल जिसे कि आप जानते हैं मुस्लिम बहुल इलाका माना जाता है, ऐसे में केंद्र शासित उसे अलग राज्य करने के बाद में केंद्र के मातहत तो आ जाएगा, यानी कि सीधे सीधे मौजूदा वक्त में जहां पर केंद्र की सरकार होगी, अगर ऐसा होता है, इस किस्म की मांग जैसा कि उन्होंने की है, इसका मतलब यह है कि हिंदू मुस्लिम डिवीजन की बात उन्होंने की। ये नीतीश कुमार को लेकर के, इस बयान को लेकर के नीतीश कुमार असहज नहीं है। गिरिराज सिंह, जिनकी हिंदू स्वाभिमान यात्रा और उनके बयानों से भी नीतीश कुमार जिस तरीके से असहज दिखे हैं, जिस तरीके से बिहार के अंदर, हालांकि एक अलग बात है कि भारतीय जनता पार्टी ने गिरिराज सिंह की उस यात्रा से खुद को अलग रखा है। गिरिराज सिंह की उस यात्रा को bjp ने एक तरीके से उनकी निजी यात्रा बताई या उनका निजी कार्यक्रम बताया, मगर ये सबको पता है कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी बिहार में हिंदुत्व की पैट पर या हिंदुत्ववादी सियासत करते हुए दिख रही है और जिस वजह से गिरिराज सिंह की ये हिंदू स्वाभिमान यात्रा जिस अंदाज में आई और उनके बयान जिस तरीके से सामने आए, वो नीतीश को असहज करते चले गए। एक और फैक्टर आप देखिए, 2019 का लोकसभा चुनाव जब जेडीयू और bjp गठबंधन में लड़ती है, बंपर कामयाबी मिलती है जेडीयू और bjp को, लेकिन उसके फौरन बाद 2020 के विधानसभा चुनाव में जेडीयू किस तरीके से वहां पर फेल हो जाती है। जेडीयू का यह मानना है, नीतीश का यह मानना है कि bjp का वोट ट्रांसफर नहीं हो पाया जेडीयू के लिए और इसीलिए जेडीयू की हालत पतली हो गई। तो एक तरफ जहां bjp हिंदुत्ववादी एजेंडे की बिहार में मजबूती प्रदान करते हुए नजर आ रही है, दूसरी तरफ bjp के कई सारे बड़े नेता जो हिंदू मुस्लिम डिवीजन वाली लाइन की राजनीति करते हुए दिख रहे हैं। तीसरी तरफ नीतीश को ऐसा लगता है कि कहीं 2020 वाली स्थिति, विधानसभा वाली स्थिति 2024 या 25 के शुरू में जो बिहार का चुनाव होगा उसमें वो स्थिति ना हो जाए और जेडीयू bjp के साय में कहीं खत्म ना हो जाए। ये सारी की सारी ऐसी चीजें हैं जिसको लेकर के नीतीश एक ऐसी कश्मकश में है जिसको लेकर यह कहा जा रहा है, ये माना जा रहा है कि नीतीश अब वापसी का रास्ता INDIA गठबंधन में देख रहे हैं और इसीलिए आधी रात की मुलाकात akhilesh yadav के साथ क्या रंग लाएगी, क्या गुल खिलाएगी, देखना अहम होगा। अभी हाल में ही जो NDA की बैठक बिहार में हुई, nitish kumar ने गिरिराज सिंह से दूरी मेंटेन करने के लिए गिरिराज सिंह की जो कुर्सी थी वो उस पंक्ति में नहीं लगाई जिसमें खुद nitish kumar बैठे हुए थे, बल्कि पीछे की पंक्ति में nitish kumar ने उनकी कुर्सी लगवाई। ये सारी के सारी बातें, ये सारे के सारे संकेत ऐसे हैं जिससे ऐसा लग रहा है कि nitish kumar एक ऐसी स्थिति में हैं जहां खुद को वो सहज नहीं पा रहे हैं bjp के साथ, खासतौर पर बिहार में, क्योंकि nitish kumar का वजूद उनकी जेडीयू से है। nitish kumar गरचे केंद्र सरकार में इस वक्त शामिल हैं। लेकिन nitish kumar को यह पता है कि उनका अस्तित्व, उनकी पार्टी का अस्तित्व ही जब तक है बेहतर, तभी उनकी पूछ केंद्र में सरकार के दौरान या केंद्र के अंदर सत्ता में भागीदारी के तौर पर होगी। और अगर जेडीयू मजबूत नहीं होगी, जैसा कि 2020 के विधानसभा चुनाव में हमने देखा किस तौर पर जेडीयू खिसक करके तीसरे नंबर की पार्टी बन गई, और 2024 में कुछ वैसा ही खतरा nitish kumar के सामने मंडराता हुआ दिख रहा है। इसलिए कहा जा रहा है कि nitish kumar एक बार फिर से वापसी का रास्ता देख रहे हैं। हालांकि ये कब होगा, कैसे होगा, माना यह जा रहा है कि बिहार के चुनाव से पहले झारखंड और महाराष्ट्र के चुनावी नतीजे के बाद nitish kumar इस पर कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं।